प्रेंट्स ही है हमारे पास एक एच्पी टुलूपम की मोटर इसके अंदर जो डेटा निकला है रणिंग बाइंडिंग में इसके अंदर पांच कोईल का सेट है और इस वीडियों हम यह देखेंगे कि जो डेटा निकलेगा यानि जो पीछ होगी उसी के इसाफ से में मोटर बनानी पड़ती है यहां उसका डेटा चेंज कर सकते हैं लेकिन यहां पर मैं पहले उसका आपको डेटा दिखा जेता हूँ इसकी यह मोटर जो है एक एच्पी की है यानि के पॉन किलो वाट की है और एक सिंगल फेस की आठाइस सो आर्पीम की है और जो इसकी कोर की हां प्आंच कौइल का सेट ही डालते यह ठाध थंग जाएंगे और इसके लजा जाये है चारीज में। 12 टंस है 6 पिछ में 27 टंस है 8 पिछ में 35 टंस है 10 पिछ में 46 टंस है और 12 पिछ में 50 टंस है और इसके अंदर जो गेज है 23 प्लस 23 यह नहीं 23 नमबर के दो तार से इसकी बाइंडिंग होई है जो कि इसके अंदर भी सिंगल 23 नमबर का वायर है और इसके एक कोईल को वेट है वह देड़ सो गिराम है तो आप हम यह देखेंगे कि हम इसके अंदर पांच कोईल का सेट ही डालेंगे यह कम बढ़ती भी कर सकते हैं यह इतना बड़ा सेट डाले में काफी दिक्कत होती है तो यहा इसके डालेंगे हम देखेंगे कितनी टंस हैं 16, 27, 35, 40, 50 टोटल मिलाके होती है 174 टंस तो अब हम इसके अंदर कितनी टंस डालेंगे कि लगभग इसके बरावर आ जाए तो हम इसके अंदर टंस डालेंगे 6 पिच में डालेंगे 40 टंस और 8 पिच में डालेंगे 45 टंस और 10 पिच में डालेंगे 45 टंस और 12 पिज में डालेंगे हम 50 टंस अगर हम इसको जोड करके देखें 40 प्लस 45 प्लस 45 प्लस 50 बरावर हो जाती ए 180 टंस यह हो गई हमारी टोटल 180 टंस ही है यहाँ पर 180 टंस तो हमें इसकी पिछ चेंज कर दी है 5 से 4 कर दी है तो यहाँ पर हमारी 180 टंस आई है यानि इससे जो 6 टंस जाना है कोई दिक्कत नहीं है डेटा हमारा चेंज हो गया और हमें आसानी भी हो जाएगी अब हम स्टार्डिंग का डेटा देख लेते हैं तो स्टार्डिंग की पीछ है 6-8-10-12 तो हम कर देंगे यहां पर एक हटा देंगे इसकी पीछ कर देंगे हम 8- स्टार्डिंग में यहां पर हम इसके अंदर दो का सेट बनाएं यहां पर हम कर देंगे 10-12 पिछ और इसके अंदर टंस डालेंगे हम स्टार्डिंग में यहां पर टंस टोटल हो रही है एक सो उनासी यानिके एक कम असी टंस हो रही है तो हम इसके अंदर टंस डालेंगे 90 अगर हम गराएक तो इसकी तार के साइज की बात पर हम जो आप शेंगा हो उसकी तो इसकी आन्दर भी हम जो ए पिछ चृंच किया है, तो हमने टन्स वराबर कर दिय है, इस डेटास हम इसको final करेंगे, तो फ्रेंड्स, हमने चार कॉयल का सेट बना लिया, एक, दो, तीन, चार इस सेट को हम इसके अंदर टालेंगे, पहले 5 कोईल का सेट था अब हम इसके अंदर 4 कोईल का सेट डालने वाले हैं सेट को हम इस तरह से रखेंगे और जो लीड वाला से रहा हमने अपने साइट कर दिया है और इसको हम कहाँ पर डालेंगे किसी भी स्लोट के अंदर डाल सकते हैं पहली कोईल को तो फटबड से हम यहाँ पर यह सेट को डाल देते हैं तो यह हमारे एक सेट की कोईल पढ़ चुकिया पहले इसकी पिछ थी 4 6 8 10 12 अब हमने इसकी पिछ रख दिये 6 8 10 12 तो यहां से 1 2 3 4 5 6 6 पिछ पर इसको बिठाल देंगे तो फ्रेंड आप देख सकते हैं इसके अंदर हमने चार कोईल वाला सेट डाल दिया पहले पांच कोईल का सेट था पहले जो पिछ थी वह चार 6 8 10 12 ती अब हमने इसकी पिछ कर दिये 6 8 10 12 तो यह हमारी बाइंडिंग जो है एक इस लोट के अंदर आधी बाइंडिंग थी यह यहां पर रणिंग बाइंडिंग के दूसरा सेट भी डाल देते हैं तो मिया मैंँ निंग भैनिंग दोनों सेट डाल दी हैं चार कॉइला सेट बनाकर और अम सके अंदर को आधीं gaanवानी जो कि हमें 2 कॉईल का सेट बनाना है तो हमने स्टानिंग भैनेंग के नबए नबए टेंस डाली है तो इसको हम इसे अंदर डालेंगे कि सतना से डालेंगे यहाँ पर इसकी जो हम पिच रखेंगे वो 10-12 रखेंगे य monument 4ऌय यह है आठ Nो 10 किस तरह रही यहाँ पर आएगी यहाँ आगा से एक दो तीं 4-5 5 6 7 8 9 10 10 पर आएगा 12 पर आएगा तो इसको प्पर वड़ा से इसके अंदर डाल देतें कि यहां पर मैं आपको यह वर्टर के दोनो के दोनों राल देते हैं तो फ्रेंड हमने starting binding के दोनों सेट डाल दी है और पीछे की tapping भी कर दी है और आगे की tapping भी कर दी है binding complete हो या अब हम इसके उपर बार्मिश डालेंगे इस वीडियो को बनाने का मेरा मकसद यह था कि अगर मोटर के अंदर पांच कोईल का सेट है यह चार कोईल का सेट है तो उसकी संक्या हम कम कर सकते हैं जैसे पहले पांच कोईल का सेट था अब हमने इसके अंदर चार कोईल का सेट बनाया एक दो ठीक है इस तरह से आप किसी भी मोटर के कोईलों की संक्या चेंज कर सकते ह लेकिन उसकी टंस की संग्या बरावर होनी चाहिए जैसे कि हमारे रनिंग बाइंडिंग के अंदर जो टंस थी वह 174 थी अब हमने इसके अंदर लगवग 180 टंस डाली है यानि 174 के आसपास ही टंस आनी चाहिए चाहिए कोईल जो है चार का सेट हो यो पांच का सेट हो तीन का सेट है कि कितनी टंस थी उसी के आजब का आनी चाहिए खिक इसी तरह से इसे चार कवाईल का सेट हो और एक सब्सक्राव के इसके अंदर इनर 2 उनासी तंस ती गेज था उसमें आमने कोई भी चैंजिस नहीं किये जो गेज था वही डाला है हमने तो फ्रेंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको और भी इन्फरमेटिव वीडियो देखने को मिलती रहें तो हम इसको बरबानिस डालेंगे